हाय दोस्तों, welcome my YouTube channel sonveer singh soni. तो दोस्तों, ये हमारा कंप्यूटर का cyber security का दूसरा टॉपिक है। दोस्तों, मैं आपको कंप्यूटर टॉपिक वाइज करा रहा हूँ। आपका CGL mains और CHSL mains ये आने वाले हैं। तो ये आपके कंप्यूटर के वो टॉपिक हैं जिसमें से एक क्वेश्चन आना कंपलसरी है और आपका दिल्ली कांस्टेबल में भी इसमें से एक क्वेश्चन आना ही आना है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। आप वीडियो देख के चले जाते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। और देखो, चीज़ें कम हैं लेकिन कंटेंट बहुत बढ़िया है और हंड्रेड परसेंट मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूँ, इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा। VIRUS यानी आपके cyber security. तो ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए स्टार्ट करते हैं क्लास। देखिए, cyber security, cyber security आप जानते हैं। cyber security का मतलब रहता है जैसे हम, हमारे पास कोई इंस्टीट्यूट है तो उसमें क्या है कि हमें सिक्योरिटी देनी है, कोई चीज़ गलत ना यूज कर रहा हो या मतलब कुछ गतिविधियाँ गलत नहीं हो, तो ये cyber security रहती है। तो cyber security हर जगह ज़रूरी भी है। जैसे आपने देखा होगा कि एक तरह से cyber security आपका जब आप लाइब्रेरी में पढ़ते हैं तो उसमें सीसीटीवी कैमरा लगे हुए रहते हैं, तो ये एक तरह से cyber security में ही आ जाती है। आपके ऊपर देख रेख हो रही है कि आप कोई नॉन इस तरह से जैसे कोई भी किसी चीज़ का गलत यूज ना कर रहे हो किसी चीज़ का। तो ये हमारा cyber security लिखा हुआ है। Cyber security server, mobile device, electronic system network को दुर्भावनापूर्ण हमलों से बचाने cyber security से अभिप्राय एक तरह की इंटरनेट सिक्योरिटी से है, जो आपको मालवेयर, हैकर्स या किसी अन्य तरह के साइबर हमलों से बचाती है। तो VIRUS, तो आपका VIRUS की फुल फॉर्म रहती है हमारा vital information resource under siege. तो देखिए, कंप्यूटर VIRUS एक विशेष प्रकार के सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होते हैं जिन्हें कंप्यूटर को हानि पहुंचाने के उद्देश्य से बनाया जाता है। ठीक है जी। यह VIRUS की अनुमति के बिना ही कंप्यूटर को संक्रमित कर देता, अ, कर डेटा को डिलीट कर देता है और नुकसान पहुंचाता है। इसे मालवेयर या एडवेयर भी कहा जाता है। तो इसके कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं। VIRUS एक द्वेषपूर्ण यानी मैलिशियस सॉफ्टवेयर है। यह यूजर, यह, यह यूजर की अनुमति के बिना ही कंप्यूटर में कंप्यूटर को संक्रमित करता है और यह मेमोरी और इंटरनेट के माध्यम से फैलता है। VIRUS हार्डवेयर के, हार्डवेयर को नुकसान नहीं पहुंचाता। देखो, अब क्या है कि जो VIRUS है, VIRUS ऐसा नहीं है, ये क्या है तुम्हारा, आपने देखा होगा हम उल्टी सीधी साइड पे चले जाते हैं, वो यस यस वाली चीज़ें पूछते रहते हैं तो आप यस कर देते हैं, तो वहाँ से ये तुम्हारी बहुत तरह के VIRUS अपने सिस्टम में आ जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा आपका लैपटॉप बहुत ज़्यादा हैंग करता है तो उसमें VIRUS आ गया है, मतलब आपकी जितनी भी फाइल्स हैं, जैसे एक तरह से जंग लगना, वो किसी काम की नहीं हो, जंग लगने का मतलब है होता है आपका VIRUS, मतलब उसका यूज़ ही नहीं कर पाते हम कायदे से। तो ये VIRUS एक ऐसा है जैसे बॉडी में हमें कभी-कभी बुखार आ जाता है, वायरल फीवर, इसी टाइप से ये VIRUS रहता है, बॉडी को इम्पेक्ट करता है, यानी हमें इम्पेक्ट करेगा। ऐसे ही मोबाइल में भी ऐसे ही रहता है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स जितने भी इंस्ट्रूमेंट रहते हैं उसमें मतलब तरह तरह के VIRUS टाइप के होते हैं। हमारी बॉडी में भी VIRUS आ जाते हैं, लेकिन हमारी बॉडी में VIRUS आने के लिए हमारे पास एंटीबॉडी वो एंटीवायरस बनाए जाते हैं। जैसे एंटीवायरस का कहने का मतलब ये है कि मेडिसिन बनाई गई है, अगर हमें वायरल फीवर हुआ है तो उसके लिए मेडिसिन बनाई गई। ऐसे ही अगर हमारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में अगर VIRUS आ जाता है तो इसके लिए एंटीवायरस बनाया गया है। जैसे 360 है, वो आपका एंटीवायरस की सीडी आती है तीन चार सौ रुपये की, तो इसमें हम आपके लैपटॉप में कॉपी कर सकते हैं, सिस्टम में भी कॉपी कर सकते हैं। तो वो क्या है कि आपकी आप, आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट करेगा एक तरह से। तो अब VIRUS की फुल फॉर्म मैंने बताई दी, vital information resource under siege. देखिए इन्वेंटर ऑफ VIRUS, वैसे इसमें लिखा है फ्रेड कोहन और नॉन न्यूमैन, ये आपके मतलब VIRUS की खोज करता है। बाकी का VIRUS का वैसे खोज करता है, इन लोगों ने खोजा था, लेकिन ये अनएक्सपेक्टेड अपने आप से ही VIRUS आ जाते हैं, उल्टी सीधी हम जो वेबसाइट पर जाते हैं। तो कुछ VIRUS के नाम निम्नलिखित हैं। देखो पहला VIRUS है क्रीपर, सबसे पहले खोजा गया VIRUS है सन 1971 में। इस VIRUS में लिखा था I am the creeper catch me if you can, तो ये क्रीपर है। तो VIRUS के नाम है जैसे आपका क्रीपर VIRUS है, माइकल एंजेलो है, माइडूम है, कोलम्बस है, जेरूसलम है, शीब्रेन है, कॉन्फिकर है, अन्ना कोनिकोना है और I love you VIRUS है। ठीक है जी, आपके ये सब VIRUS हैं।
अब क्या है कि आपका मालवेयर क्या रहता है? तो मालवेयर मालवेयर एक प्रकार का सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर है जिसे कंप्यूटर सर्वर या नेटवर्क को नुकसान पहुँचाने के लिए डिज़ाइन किया गया होता है। इसका उपयोग जानकारी चुराने, फाइलों को हटाने या उपकरण को नुकसान पहुँचाने के लिए प्रयोग किया जाता है। देखो, मालवेयर ये आपका एक तो जानकारी चुराने के लिए और फाइलों को हटाने के लिए और उपकरण को नुकसान पहुँचाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है मालवेयर का। दोस्तों, ये CGL में आए हुए हैं मालवेयर, ट्रोजन, एंटीवायरस। और नेक्स्ट है ट्रोजन। तो ये आपका ट्रोजन क्या रहता है? ट्रोजन एक प्रकार ट्रोजन का प्रयोग व्यक्तिगत जानकारी चुराने, पासवर्ड को तोड़ने के लिए किया जा सकता है। ठीक है जी। यह कंप्यूटर VIRUS की तरह कॉपी नहीं बनाता, परंतु इसके VIRUS के लिए रास्ता खोलता है। तो ये कुछ प्रसिद्ध ट्रोजन हैं जैसे Storm, Carrill, Emotet, I love you और Stuxnet, copy to locker E T C. तो ये आपके सब VIRUS हैं। नेक्स्ट है एंटीवायरस। तो एंटीवायरस क्या रहता है? VIRUS से बचने के लिए हम एंटीवायरस का इस्तेमाल होता है। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को एंटी मालवेयर सॉफ्टवेयर के रूप में जाना जाता है। मालवेयर सॉफ्टवेयर का पता लगाने, रोकने और हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है, कि प्रयोग किए जाने वाला कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। तो ये दोस्तों आगे हैं कुछ एंटीवायरस निम्नलिखित हैं जो आपके सिस्टम को सुरक्षित रखते हैं। तो कुछ एंटीवायरस हैं जैसे M C A free, कैसी कैस्पियर स्काई, आवास्ट और आपका A B G, Norton three sixty security, clean master, quick heal. तो ज़्यादातर हम लोगों ने देखा होगा थ्री सिक्सटी और क्विक हील हम अपने लैपटॉप में यूज़ करते हैं एंटीवायरस के रूप में, क्योंकि ये और महंगे रहते हैं, ये थोड़ा सस्ता पड़ जाता है। नेक्स्ट है वॉर्म। वॉर्म क्या है? कंप्यूटर वर्म एक प्रकार का मालवेयर है जो कंप्यूटर से कम, जो कंप्यूटर से कंप्यूटर में स्वयं की प्रतियां फैलाता है, यानी खुद की मतलब कॉपी फैलाता है। किसी सॉफ्ट जैसे किसी फंक्शन में वही चीज़ दोबारा से दूसरे फंक्शन में वही दोबारा से, इस टाइप से। कंप्यूटर वर्म नेटवर्क में email, web page and chat message के द्वारा आसानी से दूसरे कंप्यूटर में आपका फैल जाता है। अब है टाइप्स ऑफ वार्म। देखिए, email worm, instant message and chat room worm, internet worms और फाइल शेयरिंग वॉर्म्स।
देखिए, अब नेक्स्ट है preventive measures cyber security types. जैसे हमें अपनी cyber security के लिए टिप्स क्या क्या चाहिए, तो ये है, अज्ञात सेंडर से प्राप्त होने वाला कोई ईमेल अटैचमेंट न खोले। कोई भी अज्ञात अगर मेल आ रहा है तो उसे खोले ना, ठीक है जी। नेक्स्ट है, अपरिचित या संदेहपूर्ण वेबसाइट पर ना जाए। तो जैसे कोई ईमेल पर अपरिचित वेबसाइट या जैसे आप गूगल पर जा रहे हैं, कोई भी अपरिचित वेबसाइट पर अपन क्लिक नहीं करेंगे, उससे भी क्या है कि हमारे VIRUS आ जाता है फाइल के ज़रिए। नेक्स्ट है, सार्वजनिक स्थान पर असुरक्षित वाईफाई नेटवर्क का प्रयोग करने से बचाएं। देखो, अगर हम जैसे हमें कहीं भी फ्री का इंटरनेट मिल गया तो हम सोचते हैं कि फ्री का यूज़ कर लें, वहाँ से हमारे सिस्टम में VIRUS आने के मैक्सिमम चांसेस रहते हैं। जैसे अपना रेलवे है, रेलवे प्लेटफार्म पे आप लगभग आधा घंटे के लिए आपको इंटरनेट की सुविधाएँ मिल जाती हैं, वहाँ आपको इतनी मतलब दिक्कत नहीं होगी। लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं असुरक्षित जहाँ पे आपको वाईफाई नेटवर्क का उपयोग करना नहीं चाहिए। नेक्स्ट है, खातों और उपकरणों के लिए मजबूत अद्वितीय पासवर्ड का प्रयोग करें। जैसे अपने मोबाइल में हम या अपने लैपटॉप में एक ऐसे मजबूत पासवर्ड का उपयोग करें जिससे कि किसी को कोई आसानी से खोल ना पाए। नेक्स्ट लाइन है, अपने एंटी VIRUS सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहें। अब ये है, ये तो छोटी सी बात ही है, अगर एंटी VIRUS से बचना है तो अपने सिस्टम को अपडेट करते रहें मंथली। नेक्स्ट है फायरवॉल। ये हमारा फायरवॉल है। तो फायरवॉल में क्या रहता है, एक निजी नेटवर्क के अनधिकृत प्रयोग को रोकने या बनाने के लिए डिजाइन किया गया सिस्टम है। फायरवॉल नियमों के एक सेट के आधार पर नेटवर्क ट्रांसमिशन को अनुमति देना, देने या अस्वीकार करने के लिए सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर डिवाइस दोनों का संयोजन है। नेक्स्ट लाइन है, कंप्यूटर में फायरवॉल एक नेटवर्क सुरक्षा प्रणाली है जो पूर्व निर्धारित सुरक्षा नियमों के आधार पर इनकमिंग और आउटगोइंग नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी और नियंत्रण करती है। दोस्तों, ये हमारा मेल, ये आपका VIRUS यहाँ फिनिश होता है। तो दोस्तों, इसमें क्या है कि ये मोस्ट इम्पोर्टेंट VIRUS है, तो इसमें से एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में आएगा, तो इसे सही तरीके से पढ़ लेना, टाइप्स पढ़ लेना कि कौन कौन से एंटी VIRUS है और VIRUS किस कौन कौन से हैं, तो इससे आपको मालूम चल जाएगा।
तो दोस्तों ये आपका ये आपका टॉपिक ख़त्म होगा और नेक्स्ट आने वाला टॉपिक देखें कौन सा रहेगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आने वाले टाइम में आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, जिससे कि आप अपने एग्ज़ाम के लिए उस टॉपिक को तैयार कर सकें। तो अच्छे तरीके से बताया है, अगर समझ में ना आए तो हिंदी में लिखा है, मैंने कोई फ़ारसी में नहीं लिखा है, आप पढ़ सकते हैं, आसानी से पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।